इस समय सबसे ज़्यादा इन्वेस्टर के दिमाग में केवल एक ही डर सता रहा और वो डर पॉजिटिव भी साबित होते हुए नज़र आ रहा है। डर ये था कि market back to back high लगा रहा है, जब अगर आप निफ्टी फिफ्टी जो कि आपके सामने छब्बीस हज़ार एक सौ अठहत्तर का फ्राइडे का क्लोज देखने को मिला, वहीं पर क्या हुआ कि जब ये निफ्टी तेईस हज़ार के पॉइंट के आसपास था, लोग कहते थे अब ये अठारह हज़ार आ जाएगा, मार्केट ओवरबॉट जोन में है। तो उसके बाद चलते चलते ये निफ्टी फिफ्टी कहाँ पर आ गया, छब्बीस हज़ार एक सौ अठहत्तर। अभी भी लोग बोल रहे हैं कि ये मार्केट गिरते हुए अठारह हज़ार, सत्रह हज़ार इंडेक्स वापस से टच करेगा। हो सकता है ये तीस बत्तीस हज़ार चला जाए, पैंतीस हज़ार चला जाए, कोई कह नहीं सकता इस सब्जेक्ट में। एज अ रिटेल इन्वेस्टर हमें क्या ध्यान रखना चाहिए, कुछ चीज़ें फंडामेंटल्स हैं, अगर आप इनको फोकस पे रखते हो तो आप ये मान के चलना कि आपको कोई मार्केट में झुका नहीं सकता है। मार्केट के दिग्गज आएंगे, कहेंगे आज ओपिनियन इसके रिगार्डिंग देंगे, कल ओपिनियन वही अपनी बदल देंगे, नुकसान आपका होगा। सबसे बड़ा जो नुकसान इस समय इन्वेस्टर को देखने को मिल रहा है वो ये देखने को मिल रहा है कि इंडेक्स तो पॉजिटिव चल रहा है, यानी कि छब्बीस हज़ार एक सौ अठहत्तर ये पूरा हाई लगा के आया और उसके बाद में आपका पोर्टफोलियो बिल्कुल नहीं बढ़ा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके पोर्टफोलियो में डाइवर्सिफिकेशन गड़बड़ होगा, इसी वजह से क्या हुआ, इंडेक्स तो ऊपर चल रहा है पर आपका पोर्टफोलियो ऊपर नहीं चल रहा है। इसी के लिए बोलते हैं कि डायरेक्टली शेयर्स के अंदर इन्वेस्ट करने से अच्छा है कि आप किसी ना किसी म्यूचुअल फंड को पकड़ के चलो। अगर हम म्यूचुअल फंड की बात करेंगे तो कोई अगर डायरेक्टली स्मॉल कैप्स के म्यूचुअल फंड्स के अंदर लगा हुआ है या mid cap के अंदर लगा हुआ है तो देखिए इंडेक्स तो आपका पॉजिटिव देखने को मिल रहा है, चाहे सेंसेक्स हो, चाहे निफ्टी फिफ्टी हो, चाहे ठीक है इसके साथ साथ चाहे आपके साथ निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी हो। अगर ये इंडेक्स हैं तब तो आपको थोड़ा बहुत पॉजिटिव देखने को मिल रहा होगा। अगर आपके पास वही स्मॉल कैप कैटेगरी के या mid cap कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स हैं तो वो भी नेगेटिव नज़र आ रहे हैं। इसका सिंपल सा एक बहुत बड़ा नज़रिया है कि आप चले जाइए कि जब आपने ये ख़रीदा, आपका पर्पस क्या था स्मॉल कैप और mid cap को लेने का। क्या आपका नज़रिया यही था कि जब मार्केट वापस से एक दो साल में गिरेगा और हम ये सोचना स्टार्ट कर देंगे क्या हमने गलत म्यूचुअल फंड लिया था? तो ये सारी चीज़ें आपको सोचनी पड़ेंगी, आपको पास्ट में जाना पड़ेगा। इसके लिए मेरा मानना है सिर्फ आप एक चीज़ सोचिए कि अगर आप स्मॉल कैप mid cap में हो तो लॉन्ग टर्म में ये पुराना इतिहास भी ये कहता है, ठीक, क्या कि सबसे तगड़ा रिटर्न आपको स्मॉल कैप और mid cap से ही देखने को मिलेगा। पर हाँ, वॉलेटिलिटी भी आपको उतनी ही ज़्यादा झेलनी पड़ेगी या बियर करनी पड़ेगी। तो जिस वॉलेटिलिटी की बात वहाँ पर चल रही थी वो वॉलेटिलिटी यही है, इंडेक्स ऊपर चल रहा है और आपका पोर्टफोलियो नीचे गिर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं मेज़र करनी पड़ेंगी एक प्लेटफॉर्म पर। हालांकि अगर आपको डर लग रहा है आज की डेट पे तो बहुत अच्छी बात है कि इनिशियल स्टेज पे ही आपको डर लग रहा है। अब आपको यहाँ पर केवल एक काम करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछ के या किसी से भी पूछ के जो कि आप समझते हो कि प्रूडेंट है आपकी नज़र में, कि ये एक अच्छा गाइड कर सकता है या आप अपने आप में प्रूडेंट हैं कि आप कर सकते हैं डाइवर्सिफिकेशन। आपको अपने म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो हो चाहे शेयर का पोर्टफोलियो हो, एक ईटीएफ यानी कि जो इंडेक्स फंड का ईटीएफ भी आता है, इंडेक्स फंड आप डायरेक्टली म्यूचुअल फंड से भी ले सकते हो, उसको आप ज़रूर शामिल कीजिए। इसके साथ ही साथ सोवरेन गोल्ड बॉन्ड फ़िलहाल तो ये ऐसा बोल रहे हैं गवर्नमेंट कि अब लेकर नहीं आएंगे, अगर लेकर के आते हैं तो एसजीबी के अंदर भी पैसे डालिए।
इसके साथ साथ फिक्स्ड डिपॉजिट, जो कि लोग आज की डेट पे बहुत ज़्यादा रिलीवेंस इसको नहीं दे रहे हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट भी आप दो चार पाँच दस लाख का जैसा भी आपका रिस्क एपेटाइट है, यानी कि बीस परसेंट करीब करीब आप टैक्टिकल investment ज़रूर कीजिए इन सारी चीज़ों में, सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो के अंदर। सेग्रीगेटेड जब भी मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ भी फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटी आपको मिलती हो, जैसे कि फिक्स्ड डिपॉजिट, रेकरिंग डिपॉजिट, अगर आपका टैक्स पेयर है भारत देश के अंदर, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि उस कंडीशन में आपको फिक्स्ड डिपॉजिट बचना चाहिए। आपको जाना चाहिए पोस्ट ऑफिस की सेविंग्स स्कीम के अंदर। बहुत आसान है, आप अपने एरिया के किसी भी पोस्ट ऑफिस में चले जाइए और बहुत आसान है वहाँ पर एफडी लेना पोस्ट ऑफिस के अंदर। उससे आपका क्या होता है, एक्चुअली दस हज़ार तक की सेविंग पर आपका कोई इंटरेस्ट नहीं लगता है। अगर आप सीनियर सिटीजन हो तो वहाँ पर और ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। साथ ही साथ पैंतीस सौ रुपये पर इंडिविजुअल के तौर पे आपको एडिशनल बेनिफिट भी पोस्ट ऑफिस के अंदर देखने को मिलता है, जो कि एटी टी टी ए के अंदर आपको एडिशनल डिडक्शन मिल जाता है। तो ये चीज़ें आपको पोस्ट ऑफिस के अंदर ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो आप देखिएगा कि आपका रिस्क एपेटाइट क्या है। अगर आप नहीं डर रहे हैं इस गिरावट से, कंटिन्यूसली आपकी एसआईपी चल रही है, चाहे वो स्मॉल कैप हो चाहे वो mid cap हो, फिर तो कोई डरने वाली बात ही नहीं है। लॉन्ग टर्म में आप पाँच दस साल बाद खुद अपना पोर्टफोलियो चेक कीजिएगा कि आपको क्या रिटर्न मिला। हालांकि सारे म्यूचुअल फंड स्मॉल कैप और mid cap में बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गिर रहे हैं। वहीं अगर आप निप्पॉन इंडिया के स्मॉल कैप को देखो तो जहां वही मार्च में रिटर्न उसका आठ दस परसेंट था, आज की डेट पे चालीस पैंतालीस परसेंट का पड़ा हुआ है। तो बहुत सारे म्यूचुअल फंड आउट परफॉर्म भी कर रहे हैं, ठीक है। तो निफ्टी फिफ्टी देखिए, और फ्राइडे के दिन तो जो क्लोजिंग थी बहुत ही अप्स एंड डाउन्स में देखने को मिली। निफ्टी फिफ्टी भी गिरा एक परसेंट, mid cap तो गिर ही रहा है तीन चार दिनों से लगातार। इसके साथ साथ अगर मैं स्मॉल कैप इंडेक्स की बात करूंगा, जिसको बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं, निफ्टी स्मॉल कैप दो सौ पचास, निफ्टी स्मॉल कैप दो सौ पचास ये आया, निफ्टी स्मॉल कैप दो सौ पचास पैंतीस पॉइंट ये भी गिरते हुए देखने को मिला। सभी में बम्पर गिरावट देखने को मिल रही है, एक्सेप्ट अगर हम IT की बात करें, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की बात करें, हेल्थ केयर की बात करें, ऑयल एंड गैस की बात करें, ऑयल एंड गैस में सबसे तगड़ा स्टॉक तो बीपीसीएल चल गया है ना। निफ्टी इंडिया मैन्युफैक्चरिंग फंड भी बहुत अच्छे चले। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो शॉर्ट टर्म में आपको स्मॉल कैप और mid cap से रिलेटेड पैनिक बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये सब एक फेज़ है। एक्चुअली में देखिए मार्केट इतना हाई चल रहा है, तीन चार हज़ार पॉइंट हम ऊपर आ गए बिना गिरावट के। इसके बाद अगर सौ पचास पॉइंट गिर रहा है तो एटलीस्ट शेयर मार्केट एक फिक्स डिपॉजिट की तरह काम नहीं करता है। शेयर मार्केट अल्टीमेटली यहाँ पर रिस्क आपका शामिल रहता है, और जब भी रिस्क की बात की जाती है तो रिस्क आपका बहुत ज़्यादा रहता है। बहुत ज़्यादा मतलब आपने अगर एक महीने में अगर आप बीस परसेंट रिटर्न आपको मिल रहा है तो आप ये मान के चलिएगा पंद्रह परसेंट, पंद्रह दिन के अंदर आपका पोर्टफोलियो पचास परसेंट भी नीचे हो सकता है। तो इस तरीके का रिस्क आपको देखने को मिलता है। तो जब आपको रिवॉर्ड मिल रहा है तो रिस्क से क्या डरना, ठीक है, और जब रिस्क आपको मिल रहा है तो रिवॉर्ड से क्या डरना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आपको डरना नहीं, बिल्कुल लगे रहो स्टॉक मार्केट के अंदर। लॉन्ग टर्म में वेल्थ आपको यहीं से मिलती है। चलिए कुछ एग्जांपल्स देते हैं लॉन्ग टर्म में वेल्थ की किस तरीके से पास्ट में लोगों की बनी है। सबसे पहले ये देखिए आप, step up your invest इन्वेस्टिंग गेम। स्टेप अप के अंदर क्या होता है कि जैसे कि अगर आपकी इस साल एक हज़ार रुपये की एसआईपी चल रही है और अगले साल आप हर साल दस दस परसेंट से अपनी एसआईपी को बढ़ाते हैं। दस परसेंट क्यों? क्योंकि सात परसेंट के हिसाब से तो इन्फ्लेशन बढ़ता है, तीन परसेंट उसके ऊपर आप अपने कॉर्पस को और बढ़ाते हो और जो आपकी नॉर्मल एसआईपी चल रही है वो तो चली रही है। ये बहुत ही प्रूडेंट इन्वेस्टर ऐसा करते हैं और आपको भी ऐसा करना चाहिए। देखिए, कोई बंदा अगर सन 2000 से लगा के 2024 यानी कि 24 साल तक केवल एक हज़ार रुपये की एसआईपी कर रहा था और ये मान के चल रहा था कि वो एक प्रूडेंट इन्वेस्टर था, आँख बंद करके दस दस परसेंट अपनी एसआईपी के अंदर हर साल इनकॉर्पोरेट करता चला गया कॉस्ट के अंदर। तो देखिए, जिसने इन्वेस्टमेंट स्टेप अप दस परसेंट नहीं बढ़ाया उसका वही एक हज़ार रुपये अट्ठाईस लाख बना, और जिसने केवल दस परसेंट से अपनी एसआईपी को हर साल बढ़ाया उसका बना सत्तावन लाख, ऑलमोस्ट डबल। केवल दस परसेंट आपने इन्फ्लेशन को बीट कराया और देखिए आपको क्या जंप मिला। यानी कि ये जो अट्ठावन परसेंट है, ये ये जो सत्तावन लाख रुपए इसको मिल रहा है, ये सिंपल सी बात है, ये कह सकते हैं कि ये इन्फ्लेशन को बीट करके बना है, यानी कि इस पैसे में इन्फ्लेशन शामिल नहीं है। और ये 28 लाख जो इसको बना मिला है वो इस वजह से इसका एरोड हो गया या इस वजह से इसका कम हो गया क्योंकि इन्फ्लेशन इसका पैसा खा गया। तो इन्फ्लेशन को बीट करने के लिए आपको अपने हर साल एसआईपी में 10 परसेंट के आसपास का ग्रो जरूर लाना चाहिए, क्योंकि अगर आप कॉर्पोरेट एम्प्लॉय हैं, कहीं भी जॉब कर रहे हैं, तो 4 से 5 परसेंट तो आपका हर साल वेतन के अंदर भी इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। अब जो ये नेक्स्ट चार्ट आपको दिख रहा है, यहाँ पर भी आपको कुछ चीज़ें फोकस में रखनी चाहिए, जैसे कि जो रेड वाला कॉर्नर है ये इक्विटी है, जो ये ब्लू वाला कॉर्नर आपको दिख रहा है ये फिक्स्ड डिपॉजिट है। एक हज़ार रुपये की कोई बंदा एसआईपी करता है, ये लगातार चौबीस साल का आपका डेटा है, दो हज़ार से लगा के दो हज़ार चौबीस तक का, अट्ठाईस लाख रुपए उसका बनता है और नीचे वाले बंदे का फिक्स डिपॉजिट कर रखा है तो सात लाख अस्सी हज़ार रुपये इसका बन रहा है। तो देखिए, हालाँकि इसका तो एक स्टीडी ग्रोथ में बना, यानी कि देखिए सिंपल एक फ्लैट लाइन है, क्योंकि एफडी के अंदर आपको रिस्क नहीं होता है, जो कंपनी ने कमिट किया है वो आपको देंगे। फिर शेयर मार्केट के अंदर अगर कंपनी कमिट तो कुछ कर भी नहीं पाती है और ऊपर से आपका कई बार पैसा आपका इरोड भी हो जाता है, इरोड दैट मीन्स कि ख़त्म भी हो जाता है। लेकिन इस चार्ट से आप ये देख रहे होगे कि जितनी बड़ी गिरावट देखने को आपको मिल रही है उतना ही तगड़ा रिटर्न आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि 2020 के आसपास देखिए सबसे बड़ी गिरावट आपको 2020 के आसपास देखने को मिली और रिवॉर्ड भी देखो कितना खतरनाक तरीके से है। अब जब रिवॉर्ड इतना खतरनाक तरीके से है तो ये मान के चलना आने वाली गिरावट जब भी आपको देखने को मिलेगी वो बहुत खतरनाक गिरावट देखने को मिलेगी। इसकी वजह से आप केवल एक काम कीजिए, आपका ज़रूरी नहीं कि सारे पोर्टफोलियो को उठा के फिक्स डिपॉजिट में कर दें, आपको आपको सिंपल सा एक काम करना है कि अपने पैसे को डाइवर्सिफाई करके चलो। पोस्ट ऑफिस की स्कीम्स वगैरह भी खरीद लो और सोवरेन गोल्ड बॉन्ड की स्कीम वगैरह है वहाँ भी करो। थोड़ा सा अगर प्रॉपर्टी वगैरह में अगर आपका इंटरेस्ट है तो लैंड्स वगैरह को भी परचेस करते रहो। अपार्टमेंट खरीदने की बात मैं नहीं कर रहा। और बाकी का पैसा आप शेयर मार्केट के अंदर डिप्लॉय करते रहिए और शेयर मार्केट में भी इंडिविजुअल स्टॉक्स के अंदर अगर आपको डर लगता है तो आप म्यूचुअल फंड्स के माध्यम से करें। ये जितना भी डेटा मैंने उठाया ये पास्ट का डेटा है और शेयर मार्केट के अंदर पास्ट का डेटा की कोई रेलेवेंस नहीं होती है, क्योंकि past data does not guarantee कि फ्यूचर में भी वैसा ही चलेगा।
क्योंकि शेयर मार्केट में मार्केट और प्राइस दोनों का रिस्क होता है। मार्केट की कोई कंट्री आपस में लड़ जाए तो इसका क्या लेना देना भाई, हम तो कुछ कर नहीं सकते, इवन मार्केट कुछ नहीं कर सकता तो मार्केट गिरेगा। कोविड आ गया, किसी के हाथ में नहीं था, लेकिन प्राइस होता है कंपनी की, प्राइस में कंपनी की सेल गिर गई, कंपनी का कहीं से प्लांट जल गया, कंपनी का कुछ ऐसा मैनेजमेंट ख़राब हो गया जिसकी वजह से कंपनी की परफॉर्मेंस गड़बड़ हो गई, ये हम डाइवर्सिफिकेशन से दूर कर सकते हैं। तो जो चीज़ हमारे हाथ में है वो चीज़ आप कीजिए, और जो चीज़ ऊपर वाले के हाथ में है वो उसके भरोसे छोड़ दीजिए और इक्विटी के अंदर investment कीजिए। डरना नहीं है आज से कि स्मॉल कैप mid cap बहुत ज़्यादा नीचे गिर रहे हैं तो छोड़ दें, भाग जाएँ, ऐसा कुछ नहीं है। लॉन्ग टर्म में आपको यही सारी चीज़ें, केवल एक चीज़ नज़र आएगी, देखिए फ्लैट चार्ट लॉन्ग टर्म में नज़र आएगा देखने को, ठीक है। और बस लगे रहिए शेयर मार्केट के अंदर। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में रखिएगा। हर हर महा।